दोस्तों, यदि आप भी किसी घरेलू नुस्खे, घरेलू उपाय, देसी नुस्खे को लेकर या कुछ भी ऐसा वैसा करके पेट दर्द, पेट की gas, एसिडिटी, सिर दर्द, जोड़ों का दर्द, लीवर से जुड़ी बीमारियों, हाई और लो बीपी, मोटापा और मोटापे के कारण होने वाली बीमारियों, शरीर की कमजोरी, नींद ना आने के लिए और कब्ज अर्थात जिनका पेट पूरा साफ ना होता हो, एक बार में पूरा पेट साफ ना होता हो, कई कई दिनों के बाद पेट साफ होता हो या मल काफ़ी सख्त और सूखा हुआ आता हो, मल त्याग करते हुए काफ़ी जोर लगाना पड़ता हो, पेट की और शरीर की कोई भी समस्या से छुटकारा पाने की कोशिश करते हैं तो सावधान हो जाइए। ऐसे उपाय करके आप कुछ समय के लिए तो राहत पा सकते हैं, किंतु इन समस्याओं यानी बीमारियों को जड़ से ख़त्म नहीं कर सकते हैं। तो फिर इन समस्याओं को जड़ से ख़त्म करने के लिए क्या करना चाहिए वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, जो पेट की बीमारियों व शरीर की बीमारी का रामबाण इलाज है। इसीलिए वीडियो को केयरफुली देखिएगा और सुनिएगा, साथ ही वीडियो को पूरा देखिएगा। आप सभी को हमारा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, यदि आप शरीर की किसी भी समस्या या बीमारी से छुटकारा पाने के लिए जो भी देसी नुस्खा, घरेलू उपाय करते हैं, वो केवल आपको उन समस्याओं से कुछ समय या फिर जब तक उस नुस्खे या दवाई को लोगे तब तक ही छुटकारा दिला सकते हैं, किंतु हमेशा के लिए नहीं। साथ ही उन नुस्खों व दवाइयों के जरिए केवल कुछ बीमारियां ही ठीक हो सकती हैं, किंतु सभी बीमारियां नहीं, और समस्याएं तो बिल्कुल भी ठीक नहीं हो सकती हैं। इसको समझने के लिए आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बीमारियां और समस्याएं दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। यदि आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे, क्योंकि आखिर बीमारियां क्या हैं ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। जानकारी ना होने के कारण आप लोग उन्हें भी बीमारी समझ लेते हैं जो कि बीमारी है ही नहीं। जब जो बीमारी ही नहीं है तो फिर उसका इलाज भी नहीं है। इसीलिए ये जानकारी आज के समय में सबको होनी चाहिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जो उपाय बता रहे हैं उसके जरिए आपको चाहे कोई भी समस्या हो या कोई भी बीमारी, वो आपके शरीर को छोड़ने को मजबूर हो जाएगी। खास करके पेट की समस्याएं अर्थात बीमारियां जैसे कब्ज, गैस, एसिडिटी, पेट का दर्द आदि।
अब इस बात पर गौर कीजिए कि कोई भी समस्या यानी बीमारी केवल पेट से ही जन्म लेती है, यानी जब वो पेट से जन्म लेती है तो फिर वो समाप्त भी पेट से ही होगी। इसीलिए पेट की बीमारियों की कोई भी दवाई ना तो थी, ना तो है और ना कभी आएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि YouTube पर तो बड़े उपाय बताए जाते हैं, तो क्या वे सभी झूठे हैं? तो दोस्तों, वे सभी उपाय झूठे बिल्कुल नहीं हैं, किंतु पूरी तरह सच्चे भी नहीं हैं, क्योंकि वे वीडियो आपको अधूरी जानकारी देते हैं। उपाय सत्य हैं, किंतु उन उपायों को आपके सामने पूरी तरह पेश नहीं किया जाता है। हमने भी काफ़ी उपाय आपको अपने पिछले वीडियोस में बताए हैं और आगे भी बताएंगे, किंतु हमने सत्य और पूरी जानकारी आपको दी है। आप उन वीडियोस को देखिए जिनका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उन वीडियो को केयरफुली देखिएगा, साथ ही फॉलो भी ज़रूर करें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं उस सुझाव की जिसके द्वारा आपको पेट की कोई भी समस्या या बीमारी नहीं होगी। जब पेट की कोई समस्या होगी ही नहीं तो फिर शरीर में कोई भी बीमारी जन्म नहीं ले पाएगी। इसके लिए आपको बाहर से कोई भी चीज़ नहीं लानी है, ना तो कोई नुस्खा बनाना है, बस आपको खुद से कुछ करना है। जब भी आप खाना खाने बैठें तो ये बातें याद रखें कि आहार की जो मात्रा भोजन करने वाले की प्रकृति में बाधा ना पहुंचाए और यथा समय पच जाए, आहार की वही मात्रा उस व्यक्ति के लिए उचित मात्रा है। इसको आप लोग कुछ इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे जब भी आप भोजन करें और भोजन करके उठते समय जब आपको ऐसा लगे कि मैं अभी थोड़ा और खाना खा सकता था, तब इतनी मात्रा में ही भोजन करना चाहिए। साथ ही एक इशारा खाना खाते समय डकार आने से भी मिलता है, जैसे डकार आपसे कह रही हो कि बस अब खाना बंद करो, खुराक पूरी हो चुकी है। इसीलिए भोजन के अंत समय में जब भी डकार आए तभी भोजन करना बंद कर देना चाहिए। ऐसा आपको हमेशा करना चाहिए, फिर चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, छोटा हो या बड़ा, जवान हो या बूढ़ा, पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, क्योंकि शरीर तो सबका एक ही तरह काम करता है।
इसीलिए इस सुझाव को दिन के तीनों समय खाना खाते समय याद रखना चाहिए। फिर आप खुद महसूस करेंगे कि कितना रिलीफ मिल रहा है। किंतु दोस्तों, कुछ लोगों का विचार ऐसा होता है कि खाया पिया ही संग जाएगा, बाकी क्या रखा है दुनिया में। ऐसे ही लोग दबा दब खाए चले जाते हैं और मज़े में आकर मर्ज की बात भूल जाते हैं। ऐसे लोग सिर्फ खुद के शरीर के लिए नहीं बल्कि समाज के लिए भी घातक सिद्ध होते हैं, क्योंकि उनके अनावश्यक खानपान के कारण कोई दूसरा गरीब व्यक्ति भूखा रह जाता है। साथ ही भूखमरी फैलने का एक कारण ये भी है। उम्मीद करता हूँ इस जानकारी को आप अपनी लाइफ में उतारेंगे, साथ ही दूसरों को भी शेयर जरूर करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।